हम आज करने जा रहे हैं चैप्टर नबर 6 महादीप और महासागर का सेकेंड पार्ट हम फर्स पार्ट कर चुके हैं जिसमें 1 से 40 तक कोशन हम कर चुके हैं और यह है आपका नंबर 14 नंबर कोशन और चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें दक्षिन अमेरिका के लास्ट में हम बात कर रहे थे दक्षिन अमेरिका से कंसर्णिंग जो फैक्ट से उनके बारे में बात कर रहे थे तो यहीं से स्टार्ट करते हैं धर्ती के फेफिडे किसे कहा जाता है धर्ती के फेफिडे किसे कहा जाता है क्योंकि अमेजन के जंगल जो है वह धर्ती का बहुत बड़ा हिस्सा जो जंगलों का है वह अमेजन जंगलों का है और ऑक्सीजन प्रवाइड कराते हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में जिसकी वज़े से संतुलन है एंवार्मेंट में वह काफी बना रहता है तो इस वज़े से धर्ती के फेफडे से का जाता है तो अमेजन के जंगलों को क्या का जाता है धर्ती के फेफडे के नाम से भी जाना जाता है और इसमें एक बात और ये विस्व का सबसे बड़ा वन छेत रही आपको निशित रुप से पता होगा चली नेक कोशन देखते है फैज पेजंडा क्या है? तो फेजंडा के बारे में आप क्या जानते हैं? फेजंडा कौफी के बागान है. कौफी के बागान जो है उनको क्या कहा जाता है? फेजेंडा कहा जाता है किस देश में सरवाधिक कौफी उत्पादन होता है किस देश में सरवाधिक कौफी उत्पादन होता है तो देखे सरवाधिक उत्पादन होता है ब्राजील के अंदर और वहाँ पे कौफी के जो बगान है उनको क्या कहते हैं उन बागानों को कहते हैं फैजेंडा और इसी वज़े से यहाँ पर दक्षण अमेरिका से सम्मंदित ये कौफी उत्पादन है क्योंकि वहाँ विसुका सरवाधिक कौफी उत्पादन होता है कहा होता है बाजील देश के अंदर होता है जो कि दक्षण अमेरिका महादीप में उसका अंटार्क्टिका और अंटार्क्टिका एक ऐसा महादीप है जो विश्व का सबसे ठंडे महादीपों में से एक है या फिर ये कहें कि विश्व के जो साथ महादीप है उसमें सरवादिक जो ठंडा महादीप है वो कौन सा है अंटार्क्टिका है और इसी वज़े से यह वहां की जो population है वो ना के बराबर है वहां पर कोई भी जो human community है वहां पर कोई भी स्थाई रूप से वहां पर निवास नहीं करती है अंटार्क्टिका में जाने वाले पृथम भारतिय कौन थे ऑर इनली के नाम पर वहां पर एक किस्थान है जिसका नाम सिरोखी पॉयंट है इनके नाम पर अंटार्क्टिका में एक इस्थान को जो नाम दिया गया है वो क्या नाम दिया गया है सिरोही पॉइंट नेक कोशन देखने हैं अंटार्क्टिका महादी पर इस्थित भारत का प्रथम अनुसंधान केंदर का नाम क्या है तो इसका नाम क्या है मैत्री जो प्रिथम अनुसंधान के इंद्र है वो तो मैत्री है और दूसरा अनुसंधान के इंद्र है वो दक्षिन गंगोत्री है दोनों ही important है इस वज़े से मैं आपको दोनों नाम बता रहा हूँ बाकि जो प्रिथम अनुसंधान के इंद्र है वो क आंटार्क्टिका की खोज किस ने की कैप्टन जेम्स कुक ने 1773 यानि 1773 में कैप्टन जेम्स कुक ने अंटार्क्टिका की खोज की थी अंटार्क्टिका पर पिर्थम कदम किस ने रखा जॉन डेविस ने रखा था 1821 में जॉन डेविस 1821 में अंटार्क्टिका पर पहली बार गए थे कैनियन किसे कहा जाता है देखिए ग्रांट कैनियन के बारे में आपने अभी पढ़ाता कुछ टाइम से ले तो ग्रांट कैनियन जब कैनियन की बात आती है तो आपको यह पता होना चाहिए कि कैनियन एक्चुर में है क्या तो कैनियन किसे कहा जाता है नदी द्वारा सुस्क शेत्रों में निर्मित तेज धाल वाली घाटियां जो नदी जो तेजी से भैदी है तो सुस्क शेत्रों में क्या करती है वो एक तेज धाल वाली घाटी का निर्मान कर देती है जाव से भैदी है तो उसको हम क्या कहते हैं कैनियन कहते हैं ठीक है चली नेक कुश्चन देखते चेत्रफल की द्रश्टी से विश्व का दूसरा सबसे चोटा और जन्संक्या की द्रश्टी से विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महादीब कौन्चा है? चेत्रफल की द्रश्टी से विश्व का दूसरा सबसे चोटा और जन्संक्या की द्रश्टी से विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महादीब कौन्चा है? कौन सा है वो है यूरोप फिल्कुट जो सबसे छोटा है वो है और उससे जो बड़ा है यानि दूसरा सबसे छोटा जो है वो कौन सा है यूरोप है और जन्शांख्या की द्रश्टी से यूरोप का तीसरा नमबर आता है तो इस पात का आप निश्चित रुप से याद रखे तो इसका अंसर देखिए उत्तर में यूरोप के आर्क्टिक महासागर है और पश्चिम में कौन सा है अटलांटिक महासागर है उत्तर में यूरोप के आर्क्टिक महासागर है और पश्चिम में अटलांटिक महासागर है नेक कोशन देखनें काकेशस पर्वत और काला सागर किस महादीब का हिस्सा है काकेशस पर्वत और काला सागर किस महादीब का हिस्सा है देखे आपने विसु का जो मैप है वो देखा होगा तो निश्चित रूप से आपको जगह याद आ रहे होंगी ये काके सस परवत काला सागर किसका है, वो भी यूरोप का हिस्सा है, जो कि दक्षनी पूर्वी भाग में इसके इस्तित है, यूरोप के जो दक्षनी पूर्वी भाग में क्या है काके सस परवत, काके सस परवत और काला सागर दोनों ही इस्तित है, नेक कोशन देखते हैं, य ये उरोप की जो सबसे लंबी नदी वॉलगा जो है, वो किस में गिरती है? कैस्पियन सागर में गिरती है. विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? ये हम सभी जानते हैं विश्व का सबसे छोटा देश है वेटिकन सिटी जो बहुत ज़्यादा छोटा है और इसके अपनी कोई सैना भी नहीं है. तो विश्व का सबसे छोटा देश कौन स तो पता है आपको क्या है यूरोप बिलकुल और यूरोप में एक बात और है क्रुंटा प्रिदेश वगरा जो यह जगें हैं इनकी वज़े से यहाँ पर जो सिट्रस फूट है यानि खटे फल जो होते हैं जैसे कि अंगूर हुए नीबू हुए इनका जो क्रिसी है इनकी जो फसल है बहुत ज़्यादा होती है इनकी पैदावर बहुत ज़्यादा होती ह समलित रूप से क्या कहा जाता है देखे ये question पहले भी एक बार आ चुका है इस चीज चीज को आप धियान रखेगा Australia, New Zealand, Tasmania और निकटवरती डीव सम Leaving उनको 스트anee को समलित रूप से क्या कहा जाता है यानि इन सारे जो डीव सम्हें ऐस्टेलिया है इन सबको एकटा कर दिया जाए तो इनको क्या कह जाएगा तो इनको कहा जाता है आरेशिय rules ऐगा तुyourod Schulte महादीब कौन सा है विश्व का सबसे छोटा महादीप कौन सा है ये निश्चित रूप से मुझे पूरा विश्वास है कि ये सबको पता है कि ये सबसे छोटा महादीप कौन सा है आस्ट्रेलिया है सबसे छोटा महादीप आस्ट्रेलिया है नेक कोर्फचन आश्ट्रेलिया का सबसे लंबे पर्वत का क्या नाम है? जो लंबा पर्वत है उसका नाम है Great Dividing Range नेक कोर्फचन देखते हैं question number 59 great barrier reef क्या है great barrier reef क्या है तो देखिए यह बहुत important question है और यह कई बार आ भी चुका है विश्व सबसे लंबी मुंगा निर्मे दिवार देखिए मुंगा जो होता है वो एक प्रकार का समुद्री जीव होता है और मुंगा बहुत सारे हमारे यहां पर जो astrology होती है उसके अंद हो गया है इतनी बड़ी मात्रा में वो डवलप हो गया कि उसने बहुत बड़ा एक दिवार खड़ी कर दी है और ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तर्ट प्रसांत महासागर में वहाँ पर एक बहुत बड़ा छेत्र जो है वो मुंगा इसे दिवार बन गई है एक बहुत यह रीफ कहलाती है और यह आस्ट्रेलिया के पूर्वी तर्ट पर है प्रसांत महासागर में ठीक है नेक्ट कोशन देखिए इसके बारे में आपने बहुत सुना होगा ये क्या है भेड की एक नसल है ये क्या है भेड की एक नसल है मेरीनो और ये और न्यूजिलेंड में पाली जाती है और जब और न्यूजिलेंड में पाली जाती है तो ये आपको पता है कि यहाँ के कंगारू भी बड़े फेमस हैं आस्टेलिया में कंगारू बहुत फेमस है और मैरीनों की जो भेड है वो भी यहां की बहुत फेमस है यह यहां पर बहुतायत मात्रा में पाली जाती है विष्व का तीसरा बड़ा गर्म मरुस्तल कहां रिष्टित है, जिसका नाम क्या है, Great Victoria जो है, विष्व का तीसरा बड़ा गर्म मरुस्तल है और सबसे बड़ा कौन सा है सहरा मरुस्तल, सैकेंड नमबर पे कौन सा आता है अरब का मरुस्तल और तीसरे नमबर पे ग्रेट विक्टोरिया चलिए नेक्स क्योशन देखते हैं काल गुरली वे कुल गार्डी क्या है ये सोनी की पिरसिद दखाने है तो डेफिनेटल इसको ता बिलकुल नहीं बोलेंगे काल गुरली और गुलकार कुल गार्डी ये क्या है सोनी की पिरसिद दखाने है जो आस्ट्रेलिया के अंदर इस्थित है नेक्स कुश्चन देखते हैं और जितने भी जो नेच्टरल रिसोर्से जहें उनकी जो नाम रखे गए बहुत अच्छे रखे गए तो काफी आसानी से याद हो जाते हैं तो उस्टेलिया की जो प्रमुख नदिया उनका था नाम भी बहुत अच्छा है एक है मर्रे और दूसरी है डार्लिंग मरे डार्टिंग, ऐसे याद करते हैं इसको, डार्लिंग मरे, चलिए, मरे वे डार्लिंग, यहां की दो प्रुमुक न दिया है, नेक कुश्चन देखते हैं, विस्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, देखें महादीपों की जो मेन फैक्ट्स थे वो मैंने आपको बता अब यहां से सुरू होते हैं महासागरों पर, तो विस्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, वो है प्रिसांत महासागर, और प्रिसांत महासागर प्रित्वी का लगभग एक तीहाई हिस्सा, जो कवर करता है, वो प्रिसांत महासागर के द्वारा कवर होता है, प्रित् प्रशांत महासागर की जो आकरती है वो कैसी है त्रभूजाकार है याद रखेगा प्रशांत महासागर जो है उसके आकरती कैसी है त्रभूजाकार है चलिए नेक को से देखते हैं पृत्वी का सबसे गहरा गर्थ किस देश के पास इस्तित है देखिए यहां पर यह नहीं प के पास इस्तित है तो सबसे निकर्तम जो देश है वो है फिलिपिन्स फिलिपिन्स के पास मौरियाना गर्थ है और ये करीबन 11 किलो मिटर यानी 11,000 मीटर गहरा है और प्रिसांस अगर में है तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा पूरा माउंट एवरेस्ट भी यहां पर अगर रखा जाए उसकी उचाई के साब से रखा जाए तो वो भी पूरा डूब जाएगा तब भी लगभग तीन नहीं दो सवादो किलो मिटर का पानी के अंदर रहेगा इतना गहरा है ये फिर्थी का सबसे जो गहरा गर्थ मौरियान गर्थ है वो करीबन 11 किलो मिटर गह जाता है प्रिशांत महासागर के तटिय भाग को अगनी मेखला क्यों कहा जाता है ये कोशिशन बहुत बार रिपीट हो चुका है तो इसको आप बहुत अच्छे से याद कर लीजेगा प्रिशांत महासागर के जो तटिय भाग हैं वहाँ पर करीबन 60% जो भूकम और जाला की इसके तटिय भाग में आते हैं इस वजे से प्रिसांत महासागर के तटिय भाग को अगनी मेखला कहा जाता है नेक कोशिण देखते हैं S आकार का महासागर है देखिए मैंने बोला था कि पिरसांत महासागर है तरबुजाकार था इसी तरह S आकार का महासागर कौन सा है तो ये कोशन बार-बार रिपीट होते हैं इस चीज को विशेश तोर पर याद रखेगा Atlantic महासागर है उसके आकरती कैसी है S के आकार की है कैसी आकरती है उसकी S के आकार की और आकार की दरष्टी से ये दूसरा सबसे बड़ा महासागर भी है इस बात को भी आप याद रखेगा Atlantic महासागर आकार की दरष्टी से दूसरा सबसे बड़ा महासागर भी है नेक कोशन देखिए, डागर बैंक और ग्रांड बैंक क्या हैं, डागर बैंक और ग्रांड बैंक क्या हैं, क्या हैं ये, ये हैं मसली पकड़ने का केंदर, यहाँ पर मसली पकड़ने का केंदर के तौर पर यहाँ पर मसली उत्पादन, मसली पालन बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं कोशन देखते हैं मध्य अट्लांटिक कटक क्या है मध्य अट्लांटिक कटक क्या है तेकि मध्य अट्लांटिक कटक क्या है जैलमंगन परवत तंत्र अट्लांटिक महसागर में कुछ परवती तंत्र है जो कि डूबा हुआ है और इस वज़े से दिखाई नहीं देता है लेकिन कई बार क्या होता है कि वहाँ जब बड़े जहाज जाते हैं तो उन चीजों को द्यान रखना पड़ता है, अदर्वाइस बहुत बड़ी घटना है, द्रुगटना होने की संभावना बनी रहती है, और इसको हम क्या कहते हैं, जल्बंग परवत तन्थ जो होता है, उस विस्व का सबसे वेस्ट समुद्री जल मार्ग किस महासागर में माना जाता है, तो देखिए, इसका आंसर है अटलांटिक महासागर, जो विस्व का सबसे वेस्टम समुद्री जल मार्ग है, क्योंकि यहाँ पर एक तरीके से यह व्यापारिक रास्ता है, क्योंकि यूरोप और उत्तर अमेरिका के मध्धे होने के खारण ये दोनों ही विक्सित देशों का एक छेत्र भी बहुत है तो यहाँ पर जो है ग्यापारिक गतिविद्यों की ज्यादा गतिविद्या होने की वज़े से ये सबसे ज्यादा विस्तम समुद्री जलमार कहा जाता है नेक कोशन देखें, विष्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? विष्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्क्टिक महासागर है. विष्व का सबसे छोटा महासागर है, वो आर्क्टिक महासागर है. नेक कोशन, आर्क्टिक महासागर किस जल संधी द्वारा प्रसा चली औक कोईटिक महासागर किस जलसंधी दौरा उत्तर अटलांटिक से जुड़ा है तो इसका आंसर क्या है? डैनमार्क जल संधी द्वारा. डैनमार्क जल संधी द्वारा किसे जुड़ा हुआ है? उत्तर अटलांटिक से आर्क्टिक महासागर जुड़ा हुआ है. अंडमान निकोबार, लक्षदीप, मौरिसस, मैडागासकर, श्रिलंका किस महासागर में इस्तित है? ये तो निश्यत रूप से हम सभी जानते हैं कि अंडमान निकोबार, लक्षदीप, मौरिसस, मैडागासकर, श्रिलंका किस महासागर में इस्तित है? हिंद महासागर में. और अरब सागर है, बंगाल की खाड़ी है, ये भी कहां आता है, हिंद महासागर का ही हिस्सा है, इसका अंतिम कोश्चन देखिए, किस महासागर का नाम किस देश के नाम से है, तो हम सभी जानते हैं कि एक ही महासागर है, और वो क्या है, हिंद महासागर जो हिंदुस्तान के नाम पे है, हमारे देश के नाम पे है, तो ये हमारे लिए गर्व की बात है निशी तरोप से और इसी गर्व के साथ इस चैप्टर को समापन के ओर ले जाते हैं ये आपका लास्ट कोशन था तो मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में तक्ता के लिए थैंक यू